जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन करते हैं आपके अपने परिवार accounting guru में। तो एडजस्टमेंट Of Partner Capital जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, और इस इंपॉर्टेंट टॉपिक से संबंधित हम क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख ही रहा होगा कि आज हम लोग एडजस्टमेंट Of Partner Capital, जिसे हम एडमिशन वाले पोर्शन के कॉन्सेप्ट के हिसाब से समझेंगे, ठीक है। तो बिना किसी देरी के क्लास को स्टार्ट करते हैं और डायरेक्ट क्वेश्चन करते हैं, और क्वेश्चन के साथ ही हम आपको एडजस्टमेंट Of Partner Capital कराएंगे। देखिए एक चीज़ जानिए, जब भी, भी आप एडजस्टमेंट Of Partner Capital की बात करते हो तो कैपिटल का जो एडजस्टमेंट है वो आपका दो तरीके से होगा। कितने तरीके से होगा? दो तरीके से होगा, जो कि ऑलरेडी मैं एक बार आप लोगों को बता चुका हूँ। एक होगा आपका on the, on the base of old partner capital, और दूसरा होगा आपका on the base of new partner capital, new partner capital, ठीक है। तो चलिए फिर डायरेक्ट क्वेश्चन देखते हैं और फिर उसके बाद डिसाइड करते हैं कि हम इसमें न्यू पार्टनर के बेस पे चलेंगे या फिर ओल्ड पार्टनर के बेस पे चलेंगे। देखिए आपके सामने क्वेश्चन है आपका, दो पार्टनर हैं, पहले वाले का नाम एस है, दूसरे वाले का नाम टी है। अब इनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो की बात करें तो इनका जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो आपका थ्री इस टू वन है। इकतीस मार्च 2021 को इनका बैलेंस शीट इस प्रकार है। कैश एट बैंक दस हज़ार है, डेटर दो लाख पचास हज़ार है, स्टॉक दो लाख बीस हज़ार है, बैंक आप प्लांट और मशीनरी एक लाख, अ, सॉरी चालीस हज़ार है, टोटल आपका पाँच लाख बीस हज़ार है। फिर उसके बाद क्रेडिटर की बात करेंगे, क्रेडिटर की बात करेंगे एक लाख बीस हज़ार है, बैंक लोन एक लाख पचास हज़ार है, एस का कैपिटल एक लाख पचास हज़ार और टी का कैपिटल आपका एक लाख है, टोटल आपका पाँच लाख बीस हज़ार है। इन्होंने नए पार्टनर को एडमिट किया और किस टर्म्स पे इन्होंने एडमिट किया है कि ये आपका वन थर्ड शेयर लेकर आएगा। कितना शेयर ये पाएगा? वन थर्ड शेयर पाएगा। अपने हिस्से की ये ट्वेंटी थाउजेंड क्या लेकर आ रहा है? गुडविल लेके आ रहा है, और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड आपकी क्या लेकर आ रहा है? कैपिटल लेकर आ रहा है। देखिए एक चीज़ सुनिए, अगर न्यू पार्टनर का कैपिटल दिया गया है क्वेश्चन में तो आप हमेशा याद रखिएगा कि आप इसी पार्टनर के बेस पर चलेंगे, यानी न्यू पार्टनर के बेस पे चलेंगे। अगर न्यू पार्टनर का कैपिटल ना दिया हो तो फिर आप ओल्ड पार्टनर के बेस पे चलेंगे। समझिए ध्यान से, अगर न्यू पार्टनर का कैपिटल दे रखा होगा तो आप न्यू पार्टनर के बेस पे चलेंगे, और अगर न्यू पार्टनर का कैपिटल नहीं दिया रहेगा तो फिर आप ओल्ड पार्टनर के बेस पे चलेंगे। तो अब आपको न्यू पार्टनर का कैपिटल दे रखा है तो इसका सीधा मतलब ये है कि अब आप न्यू पार्टनर के बेस पर ही चलेंगे। आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पार्टनर प्लांट और मशीनरी आपका रिड्यूस हो गया है दस परसेंट, पा-, पाँच हज़ार आपका बैड डेप आया है।
स्टॉक का वैल्यूएशन हो गया है two lakh forty nine thousand four hundred. फिर उसके बाद आगे क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है कि बाय ब्रिंगिंग इन और withdrawing the cash of cash and capital, यानी नया या तो कैपिटल ब्रिंग किया जाएगा, ब्रिंग मतलब लाया जाएगा, या तो पैसा क्या किया जाएगा, विड्रॉ किया जाएगा। किसके द्वारा, एस और टी के द्वारा। टू बी द मेड, आगे देखो साफ साफ क्या लिखा है, to be the made the proportionate to the Kabir of their profit sharing base, यानी नए पार्टनर के बेस पे आपको कैपिटल का एडजस्टमेंट करना है, ओल्ड पार्टनर का क्या करना है, कैपिटल का एडजस्टमेंट करना है। आपसे कहता है कि pass necessary, prepare necessary account and pass the journal entry. तो ठीक है, जल्दी से हम लोग क्या बनाएंगे इसमें, रीवैल्यूएशन Account बनाएंगे, Partner Capital Account बनाएंगे और adjustment of partner capital account solve करेंगे। तो जल्दी से पहला Account आपका क्या बनता है, रीवैल्यूएशन Account. जल्दी से बनाएंगे revaluation account, question point number one. अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, जब भी आप लॉन्ग क्वेश्चन करने जा रहे हैं, करने जा रहे हैं तो लॉन्ग क्वेश्चन को करने के लिए मैं आपको कुछ स्टेप बता रहा हूं, उस स्टेप के बेस पर आप अपने क्वेश्चन को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। जैसा जैसा स्टेप है वैसे वैसे अगर आप स्टेप को सॉल्व करेंगे तो यकीन मानिए आपका क्वेश्चन 99% चांस है कि सॉल्व हो जाएगा और 99% चांस है कि आपका वो क्वेश्चन करेक्ट रहे। 1% वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। वो 99% के स्टेप क्या हैं, आइए देख लेते हैं। ये स्टेप कहीं और नहीं मेंशन है, सिर्फ मैं आपको बता रहा हूँ इसी चैनल के माध्यम से। पहला स्टेप क्या है बेटा, आप चाहे एडमिशन करिए, आप चाहे रिटायरमेंट करिए, चाहे डेथ करिए, तीनों में इसी स्टेप को आप फॉलो करेंगे। हमारा सबसे पहला स्टेप है आपका calculate new profit sharing ratio. हमारा सबसे पहला स्टेप है, ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है, ध्यान से सुन लीजिए। हंसने का समय बाद में आएगा, अभी पढ़ने का समय है, ध्यान से सुनिए। पहला स्टेप क्या है आपका, calculate new profit sharing ratio. दूसरा, कैलकुलेट एसआर एंड जीआर। अगर एडमिशन है तो एसआर और रिटायरमेंट और डेथ है तो फिर क्या आएगा आपका, जीआर, मतलब गेनिंग रेशियो। तीसरा step, journal entry related to goodwill, journal entry related to goodwill, ठीक है, ये आपका तीसरा स्टेप है। चौथा स्टेप, रीवैल्यूएशन Account. चौथा स्टेप आपका क्या है, रीवैल्यूएशन Account. फिर आपका क्या है, Partner Capital Account और लास्ट है आपका बैलेंस शीट। तो ये आपके स्टेप हैं और आपको इन्हीं स्टेप से अपने क्वेश्चन को क्या करना है, सॉल्व करना है। न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कभी-कभी आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा। सेक्रीफाइसिंग रेशियो भी आप अज्यूम कर लेंगे क्योंकि केस नंबर वन और अगर टू रहेगा तो उसमें जो आपका न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो रहता है उसी आधार पे हम आपका सेक्रीफाइसिंग निकाल लेते हैं। लेकिन जो जर्नल एंट्री है वो तो आपको करनी ही करनी है। रिवैल्यूएशन Account है वो तो आपको करना ही करना है। Partner Capital Account वो भी करना है, बैलेंस शीट वो भी आपको करनी है। तो आप सीक्वेंस से क्वेश्चन को सॉल्व करिए, यकीन मानिए आपको पूरा का पूरा नंबर आपका एग्जामिनर आपको देगा। ठीक है बेटा। तो सबसे पहला हमारा स्टेप क्या था, कैलकुलेट द न्यू पीएसआर। तो चलिए फिर जल्दी से हम इसी क्वेश्चन का, इसी क्वेश्चन को इसी स्टेप से सॉल्व करते हैं। तो टोटल प्रॉफिट हमारा क्या है, हम मानेंगे आपका टोटल प्रॉफिट, नोट करते रहिए सभी लोग, वन है। और आपने कबीर को कितने के लिए एडमिट किया है, वन अपॉन थ्री शेयर के लिए आपने एडमिट किया है। कबीर को आपने कितने के लिए एडमिट किया, वन अपॉन थ्री शेयर के लिए एडमिट किया है। फिर न्यू आपका रिमेनिंग रेशियो कितना आ जाएगा, रिमेनिंग रेशियो कितना आ जाएगा आपका, one minus one upon three, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका टू अपॉन थ्री। अक्सर बच्चे कहते हैं कि सर हमने किया तो लेकिन हमें नंबर नहीं मिला। इस नहीं, इसलिए नहीं मिला क्योंकि आपने सिस्टमैटिक तरीके से नहीं किया है। ये आप जानिए, आपकी बैलेंस शीट भी बराबर आ गई लेकिन फिर भी आपका नंबर कट गया। क्यों कट गया? क्योंकि आपने सिस्टमैटिक तरीके से नहीं किया है। और ये जो स्टेप से आप करेंगे तो ये आपका सिस्टमैटिक तरीका है, याद रखिए रहिएगा। उसके बाद अगला, अब new ratio of S and new ratio of, क्या नाम है, new ratio of T Tulsi. तो two upon three into old ratio क्या था इनका, थ्री इज टू वन, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री अपॉन फोर, और यहाँ पे क्या हो जाएगा two upon three into one upon four, यहाँ पे कितना आ जाएगा सिक्स अपॉन ट्वेल्व, यहाँ पे टू अपॉन ट्वेल्व। और जब आप के का बेस बराबर करेंगे तो के वन अपॉन थ्री के लिए आ रहा था, बेस के लिए फोर, बेस के लिए फोर, यानी फोर फोर अपॉन ट्वेल्व। तो न्यू पी एस आर यानी आपने पहला स्टेप अपना सॉल्व कर लिया। क्या भैया?
तो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो छः दो चार, काटने का मन है काट लीजिए, तीन एक दो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पहला स्टेप। अब दूसरा स्टेप हमारा क्या है, एस आर, कैलकुलेट एस आर। अब एस आर लिखने के बाद सबसे पहले क्या लिखेंगे, formula, old ratio minus new ratio, old ratio minus new ratio. तो एस का थ्री अपॉन फोर, टी का वन अपॉन फोर, और इसका न्यू रेशियो क्या आ गया, three upon six, one upon six. LCM कितना होगा, ट्वेंटी फोर, ठीक है, एलसीएम कितना होगा, ट्वेंटी फोर, करके देख लीजिएगा। अब यहाँ पे कितना आएगा, सिक्स, और यहाँ पे कितना आएगा, एटीन माइनस नाइन, यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका, नाइन, थ्री आएगा, सिक्स से डिवाइड करोगे, ठीक है, एक मिनट, अच्छा चौबीस, ठीक, बारह आएगा, हाँ बारह आएगा। तो यहाँ पे कितना आ गया आपका, हाँ छः चार, दो से दो तीन दो तीन एक एक, अच्छा हाँ बारह आएगा, बारह, तो यहाँ पे तीन आ गया, यहाँ पे नाइन आ जाएगा, और यहाँ पे आपका, यहाँ पे सिक्स आ जाएगा, यानी three upon twelve, three upon twelve. उसके बाद यहाँ पे एलसीएम कितना आएगा आपका, ट्वेल्व, यहाँ पे आपका कितना आएगा, three, three minus two, one upon twelve. तो सेक्रीफाइसिंग आ गया आपका। ऐसे बॉक्स बना बना के आप लिखिए अपने एग्जाम में, थ्री इज टू वन। अब उसके बाद अगला हमने क्या बताया था, गुडविल। तो new partner goodwill, new partner share of goodwill. तो नया पार्टनर अपने साथ गुडविल लेकर आया है, कितना लेकर आया है, बीस हज़ार, ट्वेंटी थाउजेंड। फिर S share of goodwill, T शेयर ऑफ गुडविल, तो बीस हज़ार थ्री अपॉन फोर, बीस हज़ार टू अपॉन वन अपॉन फोर, काटेंगे यहाँ पे फोर से आपका पाँच ना, यहाँ पे कितना आ गया आपका पाँच हज़ार, यहाँ पे आ गया आपका पंद्रह हज़ार। ठीक, अब journal entry, journal entry, bank account debit to A capital account to goodwill account, यहाँ पे आपका बीस हज़ार और ये कैपिटल कितना लेकर आ रहे थे, एक लाख पचास हज़ार, तो यहाँ पे आ गया आपका एक लाख सत्तर हज़ार। फिर आप गुडविल बांटिए, goodwill account debit to S capital और टू आपका टी कैपिटल, कितना आएगा पंद्रह हज़ार पाँच हज़ार, टोटल आ गया आपका बीस हज़ार। देखिए विड्रॉ नहीं किया है। तो इस तरीके से आप जब क्वेश्चन करेंगे तो अब देखिए आपको नंबर कहाँ पे वो काटेगा, एग्जामिनर नंबर कहाँ पे काटेगा, उसको देना पड़ेगा नंबर। ये आप देखिए, अब इसके बाद हमने कितने स्टेप फॉलो कर लिए, हमने पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों स्टेप फॉलो कर लिया है। अब तीनों स्टेप पे अगर वो मुझे एक एक नंबर देगा तो दस में से मेरे तीन नंबर आ गए कि नहीं आ गए, है? ठीक है, नंबर आ गए कि नहीं आ गए, एक एक स्टेप पे एक एक नंबर देगा कि नहीं देगा, वो देगा ही देगा। अब अगला पॉइंट क्या है आपका, रीवैल्यूएशन। जल्दी से रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाएंगे। जब आप रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाएं इसके नीचे लिखें क्या, फॉर द ईयर एंडेड इकतीस मार्च दो हज़ार जो भी साल दिया है, क्या साल दिया है, दो हज़ार इक्कीस, हाँ ये लिखिए आप। अगर ये नहीं लिखेंगे नंबर कटेगा, लिखेंगे तो ऐसा नहीं कि आपको अलग से नंबर दे देगा, लेकिन नहीं लिखेंगे तो कटेगा हंड्रेड परसेंट।
ठीक है, चलिए अब यहाँ पे पर्टिकुलर रुपया, पर्टिकुलर रुपया। सबसे पहले आके चेक कर लीजिए जल्दी से, प्लांट का वैल्यू रिड्यूस हो गया है, तो प्लांट था कितने का, चालीस हज़ार का, दस प-, दस परसेंट रिड्यूस हुआ है तो कितना हो जाएगा, चार हज़ार। और बैड डेब्ट भी आपका कितना है, आपको मेंटेन करना है पाँच हज़ार, यानी ये दोनों डेबिट साइड में चला गया। तो to, to plant and machinery पाँच हज़ार, पचास कितना था, चालीस था क्या, अच्छा हाँ चालीस, डेटर आपका पाँच हज़ार, टू बैड डेब्ट, टू बैड डेब्ट आपका कितना, पाँच हज़ार। उसके बाद पहला पॉइंट ये दूसरा वाला हो गया हमारा, ये वाला पॉइंट भी हो गया। अब कहता है स्टॉक वैल्यूएट कितना, two lakh forty nine thousand four hundred, ठीक है, तो स्टॉक था कितने का, दो लाख बीस हज़ार का था, यानी बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई वैल्यू, कितनी बढ़ गई भाई, आ, बीस, बीस चालीस, मतलब उनतीस हज़ार चार सौ। क्या करिए, बाई स्टॉक कितना, उनतीस हज़ार चार सौ। और कुछ बढ़ा है और कुछ आपका ना तो बढ़ा है ना ही क्या हुआ है, घटा है। ठीक है भैया ना, बस ख़त्म। जल्दी से इसका बैलेंस बताएंगे। उन्नीस चार सौ प्रॉफिट हो गया, माइनस करिए नौ हज़ार, तो नौ हज़ार घटाएंगे तो बेटा बीस हज़ार चार सौ, और to Partner Capital Account S और टी का कितना आएगा, एस का बांट दीजिए इसको, बीस हज़ार चार सौ गुणे तीन बटा चार एस, बीस हज़ार चार सौ गुणे एक बटा चार, इधर से काटेंगे तो पाँच आएगा, एक आएगा, ठीक है, पंद्रह पाँच हज़ार सौ रुपया। और इधर का आ जाएगा पाँच पाँच त्रिक पंद्रह पंद्रह हज़ार तीन सौ हाँ। ठीक तो ये नीचे आप काट के दिखाइए अपने एग्जामिनर को कि देखो सर हमने काटा है। ये करेक्शन भी आप यहाँ पे क्या करेंगे, अपनी कॉपी में लिखेंगे। डायरेक्ट नहीं पंद्रह हज़ार तीन सौ लिख देंगे। आपको वहाँ पे एग्जामिनर को बताना पड़ेगा कि सर देखो बीस हज़ार चार सौ को मैंने थ्री इस टू वन के रेशियो में बांटा है और जो भी चीज़ करनी है उसको फिर आप ऐसे क्या कर दीजिए, बॉक्स में बना दीजिए। क्या दीजिए आप, बॉक्स में बना दीजिए। एग्जामिनर भी खुश हो जाएगा कि वाह पढ़ा लिखा बच्चा है अपना, नंबर इसका नहीं काटेंगे। ठीक है बेटा, चलिए आगे देखेंगे। फिर उसके बाद अगला पॉइंट है आपका क्या, Partner Capital Account. तो जल्दी से Partner Capital Account बनाएंगे। Partner Capital Account, S P A, S P A particular, फिर by balance B D, by goodwill, by revaluation profit. Question से इतना तो, क्वेश्चन से तो इतना पता ही चल जाएगा कि क्या क्या क्रेडिट करना है। जल्दी से कैपिटल लिखेंगे। पहले कहाँ गया, एक लाख पचास हज़ार और एक लाख, ठीक है, एक लाख पचास हज़ार, एक लाख। अच्छा यहाँ पे मैंने कैश नहीं लिखा है नए पार्टनर का, वो लिख दीजिए। कितना लेकर आए हैं ये, एक लाख पचास हज़ार। गुडविल कितनी आई थी जो हमने बांटी है, पंद्रह हज़ार और पाँच हज़ार, पंद्रह हज़ार और पाँच हज़ार। चेक कर लीजिए, कोई रिजर्व, कोई प्रॉफिट, कोई वर्कमैन कंपनसेशन, ये सब तो कुछ नहीं है। लाइबिलिटी साइड में कुछ भी बांटने लायक नहीं है, एसेट साइड में कुछ नहीं है बांटने लायक, सब हमने बांट दिया। अब सीधा क्या निकालिए, बैलेंस सीडी। सर एडजस्टमेंट अभी बाकी है। अच्छा रिवैल्यूएशन का, तो रिवैल्यूएशन प्रॉफिट, हाँ रिवैल्यूएशन प्रॉफिट पंद्रह हज़ार पंद्रह हज़ार तीन सौ, पंद्रह हज़ार तीन सौ और पाँच हज़ार सौ। अब उसके बाद देखो अभी एडजस्टमेंट बाकी है, लेकिन एडजस्टमेंट को करने से पहले आप बैलेंस सी डी पता करो, जिसे हम एडजस्टेड कैपिटल कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं बेटा? एडजस्टेड कैपिटल। तो ये जो पहले आप बैलेंस सी डी निकाल रहे हो ना, ये आपकी एडजस्टेड कैपिटल कहलाएगी। क्या कहलाएगी ये? एडजस्टेड कैपिटल। जल्दी से पता करो। पहले तीसरे वाले का तो एक लाख पचास हज़ार, ठीक, एक लाख, एक लाख दस हज़ार सौ रुपया, एक लाख दस हज़ार सौ रुपया है ना, एक लाख दस हज़ार सौ रुपया, एक लाख दस हज़ार सौ रुपया, ठीक। यहाँ पे पंद्रह पंद्रह तीस, पंद्रह पंद्रह क्या हो गया तीस, मतलब तीस अस्सी, एक लाख अस्सी हज़ार तीन सौ, एक लाख अस्सी हज़ार तीन सौ, एक लाख अस्सी हज़ार तीन सौ, एक लाख अस्सी हज़ार तीन सौ। अब देखिए चार लाइन छोड़कर डालेंगे यहाँ पे adjustment of capital, adjustment of capital. अक्सर गलती क्या होती है कि हमें, हम जो वर्किंग करते हैं वो बाद में करते हैं, जबकि वर्किंग आपको साथ ही साथ की करनी होती है। याद रखे रहिए बेटा, साथ ही साथ वर्किंग करते रहिए आप। अब on the base of new partner capital, on the base of new partner capital. अब अभी पता है कि क्या क्या स्टेप फॉलो करने हैं। Number one step, capital of new partner, पहला step capital of new partner. तो आपको भी पता है कैपिटल ऑफ न्यू पार्टनर कितना है, एक लाख पचास हज़ार। फिर उसके बाद दूसरा स्टेप क्या है, share of new partner, share of new partner कितना है, वन अपॉन थ्री। फिर तीसरा स्टेप क्या था, रेसिप्रोकल करो। रेसिप्रोकल करोगे तो क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन वन हो जाएगा। फिर total capital of the firm, और इसका फॉर्मूला क्या था? Total capital of the firm का फॉर्मूला क्या था? New partner capital into reciprocal. तो New partner capital कितना? एक लाख पचास हज़ार और गुणा थ्री इस टू वन, यानी कितना हो जाएगा आपका? चार लाख पचास हज़ार। अब चार लाख पचास हज़ार will distribute all of the partner, यानी new part new P S R में बांट दीजिए। तो न्यू पी एस आर कितना है आपका? आपने निकाला था। न्यू पी एस आर ये रहा थ्री वन टू। तो आप चार लाख पचास हज़ार को फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड लिख लीजिएगा, will be distributed in new profit sharing ratio. ठीक, तो बेटा एस टी के, ठीक है, तो यहाँ पे न्यू कैपिटल, तो न्यू कैपिटल कितना आ जाएगा आपका? चार लाख पचास हज़ार इंटू रेशियो क्या था? थ्री अपॉन सिक्स होगा। Four lakh fifty thousand into into one upon one upon six, और यहाँ पे four lakh fifty thousand into two upon six, right, two upon six. अब न्यू कैपिटल कितनी आ गई आपकी? पहले वाले में काटा यहाँ पे हमने, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, कितना आ जाएगा? थ्री, यानी सेवेंटी फाइव थाउजेंड। और सेवेंटी फाइव इंटू थ्री जब करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका? हाँ, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ट्वेंटी, हाँ टू लाख, टू लाख, हाँ दो लाख पच्चीस हज़ार। यहाँ पे बेटा कितना आ जाएगा? और यहाँ पे एक लाख पचास हज़ार। अब ये थी आपकी न्यू कैपिटल। अब क्या करेंगे? ओल्ड कैपिटल से कंपेयर करेंगे। अब ओल्ड कैपिटल आप ऑलरेडी निकाल चुके हो, याद करो कहाँ, ये देखो, ये निकाले हो ना, ये ये निकाले हो कि नहीं निकाले हो? कंपेयर करो, एक लाख अस्सी हज़ार तीन सौ, एक लाख अस्सी हज़ार तीन सौ और ये कितना है बेटा? एक लाख दस हज़ार सौ रुपया, एक लाख दस हज़ार सौ रुपया, और इनका तो एक लाख पचास हज़ार ही है। अब बताइए कौन पैसा विड्रॉ करेगा और कौन पैसा डिपॉजिट करेगा? मैंने क्या बताया था? न्यू कैपिटल का मतलब क्या है? है। और इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है, मैंने बताया था होनी चाहिए, है नहीं भाई, होनी चाहिए। और इसका मतलब क्या बताया था? है। तो होनी कितनी चाहिए? दो लाख पच्चीस हज़ार, और है कितनी? एक लाख अस्सी हज़ार तीन सौ। यानी ये पैसा क्या करेगा? लेकर आएगा। तो कितना लेकर आएगा? तो ये डिपॉजिट करेंगे। कितना डिपॉजिट करेंगे? चौवालीस हज़ार सात सौ। और ये क्या करेंगे? विड्रॉ करेंगे। तो कितना बेटा? पैंतीस हज़ार सौ रुपया, पैंतीस हज़ार सौ रुपया। और ये ना तो डिपॉजिट ना तो विड्रॉ। अब जर्नल एंट्री क्या होगी इनकी, ये भी कर लो तुरंत। क्या एंट्री होगी? पैसा कौन लेकर आ रहा है? एस। तो क्या एंट्री होगी? Bank account debit to S capital, चौवालीस हज़ार सात सौ, चौवालीस हज़ार सात सौ। उसके बाद विड्रॉ कौन कर रहा है? टी। बच्चे कहते हैं कि सर कॉपी नहीं भराती हमारी, लो भरो, कितनी कॉपी भरनी है, साला बी कॉपी ना लेना पड़ जाए तो बताना, मेरा नाम बदल देना। क्या होगा यहाँ पे? टी कैपिटल, अरे पैंतीस फर्रे की कॉपी होती है भाई, कितना? पैंतीस सौ, पैंतीस हज़ार सौ। लीजिए, हो गई आपकी जर्नल एंट्री। अब कुछ बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा sir this is time waste, तो अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप समझ लीजिए आपसे बड़ा वेस्ट कोई नहीं है, जान लीजिए आपका नंबर एग्ज़ाम में मोए मोए हो जाएगा। हाँ, तो फिर कहेंगे कि सर हमारा नंबर कटा कहाँ है, यहीं कटा है देख लो। ये सब नहीं करोगे ना तो इसे नंबर कटेगा खट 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 खट। चलिए नरेशन लिखना नहीं होता इसमें, क्योंकि वो आपसे ये नहीं कह रहा है। अगर आपको याद हो तो वो क्वेश्चन कह भी रहा था pass the journal entry, entry कर रहे हो ना टाइम टू टाइम, तो आगे देखेंगे जल्दी से। अब इसी क्वेश्चन को दो लाइन और बढ़ाओ, ठीक है।
कंपनी Account में करिएगा, बाकी मत करिएगा। अगर वो आपसे कहता है कि पास नरेशन तो करिएगा, नहीं कहेगा तो मत करिएगा। आगे देखेंगे। अब देखिए, ये था हमारा ओल्ड कैपिटल, अब हमें न्यू कैपिटल लाना है ना, तो यहाँ पे पहले बाई बैलेंस बीडी उतार दीजिए, एक लाख अस्सी हज़ार तीन सौ, एक लाख दस हज़ार सौ, एक लाख पचास हज़ार। अब कौन पैसा लेकर आ रहा था? बाई कैश या बाई बैंक। एस कितना पैसा ला रहा था? चौवालीस हज़ार सात सौ, चौवालीस हज़ार सात सौ, ठीक है। और ये विड्रॉ कर रहे थे टू बैंक, ये विड्रॉ कितना कर रहे थे? पैंतीस हज़ार सौ, पैंतीस की तैंतीस, ठीक। अब बाकी बैलेंस सीडी, अब बाकी बैलेंस सीडी लीजिए, आपका Partner Capital Account बनकर तैयार। ठीक है बेटा, बैलेंस सीडी देख लीजिए, दो लाख ब-, कितना होगा? दो लाख पच्चीस हज़ार, पचहत्तर हज़ार और एक लाख पचास हज़ार। दो लाख पच्चीस हज़ार, पचहत्तर हज़ार और एक लाख पचास हज़ार। अपना जोड़िए घटाइए, नंबर आंसर लिखिए। एक लाख दस हज़ार सौ रुपया, एक लाख पचास, दो लाख पच्चीस हज़ार, एक लाख दस हज़ार सौ, एक लाख पचास हज़ार। ठीक, अभी एक चीज़ बाकी है, क्या? बैलेंस शीट। चलो बैलेंस शीट बनाओ जल्दी से, नोट करेंगे और बैलेंस शीट बनाएंगे। है पन्ना भरा आप लोगों का? बैलेंस शीट, अब बैलेंस शीट तो कुछ बची ही नहीं भाई, बैलेंस शीट में तो सिर्फ बी क्या सी देंगे।
आप ही इसलिए नहीं भर पाते क्योंकि आप लोग इस तरीके से सवाल ही नहीं करते ना। देखिए कैश, सारा खेला कैश को है। कैश कितना था आपका? कैश कितना था पहले चेक करो। कैश था आपका एक लाख दस हज़ार था ना। अब दस हज़ार में क्या क्या आया है? पहले तो गुडविल जोड़ेंगे, फिर कैपिटल जोड़ेंगे, फिर नया पार्ट पुराना पार्टनर भी ला रहा था और कोई विड्रॉ भी कर रहा था, दोनों जोड़िए घटाइए। कितना था? देखिए कितना बैलेंस था, दस हज़ार था ना। गुडविल कितनी ला, गुडविल कितना लाया था वो? बीस हज़ार, बीस हज़ार गुडविल हो गया। एक लाख पचास हज़ार खुद की कैपिटल हो गई नए पार्टनर की, और आ, एस कैपिटल भी लेकर आया है चौवालीस हज़ार सात सौ। इसमें अक्सर गलती बच्चे कर देते हैं, तो माइनस पैंतीस हज़ार सौ। अक्सर गलती यहीं पे करते हैं बच्चे और कहते हैं कि सर बैलेंस शीट नहीं मैच हुई। अरे कैसे मैच होगी, जब आप जोड़ेंगे घटाएंगे तब ना आएगी। भाई आपके पास कैश कितना था, दस हज़ार, नया पार्टनर लाया कितना, एक लाख सत्तर हज़ार। कोई पार्टनर भी तो ला रहा था जिसका नाम है एस, कितना ला रहा था, चौवालीस हज़ार सात सौ। और कोई पार्टनर विड्रॉ भी तो कर रहा था, कितना विड्रॉ कर रहा है, पैंतीस हज़ार सौ। सब जोड़ो घटाओ आंसर बताओ कितना, one lakh eighty nine thousand six hundred. बाकी जोड़, ठीक है जोड़ लीजिए क्योंकि मुझे इन पे भरोसा नहीं है। हाँ नहीं तो मेरी भी बैलेंस शीट गड़बड़वा दो तुम। दस हज़ार प्लस बीस हज़ार प्लस एक लाख पचास हज़ार प्लस चौवालीस सात सौ माइनस पैंतीस, ठीक है सही है। अब उसके बाद बाकी बचा कुचा क्या है, कैपिटल उतारो जल्दी से। एस का, पी का, के का। एस का कैपिटल कितना था, दो लाख पच्चीस हज़ार, पचहत्तर हज़ार और डेढ़ लाख। दो लाख पच्चीस हज़ार, पचहत्तर हज़ार और एक लाख पचास हज़ार। इनको जोड़ने की ज़रूरत ही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि जोड़ कर ये देखो बैलेंस आया ही है, कितना, चार लाख पचास हज़ार पहले से ही दे रखा है। टोटल चार लाख पचास हज़ार तो आएगा। उसके बाद लाइबिलिटी साइड में जो कुछ बचा था आपका, शायद क्रेडिटर बचा था आपका, क्रेडिटर था एक लाख बीस हज़ार का और कैपिटल था एक लाख पचास हज़ार का। हाँ क्रेडिटर था एक लाख बीस हज़ार का, और कैपिटल है आपका, आ, बैंक लोन है आपका एक लाख पचास हज़ार का। बस कहानी ख़त्म, पैसा कहानी ख़त्म, पैसा हजम, लाइबिलिटी कंप्लीट। अब एसेट्स में आओ। कैश का आपने दिख ही लिया था। कैश के बाद अगला पॉइंट क्या था आपका? डेटर। डेटर में आपका बैलेंस क्या करेंगे? शायद डेटर आपका घट रहा था ना पाँच हज़ार से, तो दो लाख पचास हज़ार में से पाँच हज़ार घटाओगे तो कितना आ जाएगा? दो लाख पैंतालीस हज़ार डेटर। तो दो लाख पैंतालीस हज़ार, दो लाख पचास हज़ार में से पाँच हज़ार घटाए। फिर क्या था? प्लांट और मशीनरी, चालीस हज़ार का दस परसेंट घटाएंगे चार हज़ार, कितना आ गया आपका? छत्तीस हज़ार। ठीक है, एक लोग का छियालीस हज़ार आ रहा है। उसके बाद आगे स्टॉक का वैल्यू शायद कुछ आया था, हे महादेव, स्टॉक दो लाख उनचास हज़ार चार सौ, स्टॉक दो लाख उनचास हज़ार चार सौ, दो लाख उनचास ना हो, दो लाख उनचास हज़ार चार सौ। अब आप अपनी आत्मसंतुष्टि के लिए जोड़ लीजिए। फिलहाल मैं आपको बता दे रहा हूँ, इधर आपका आएगा पाँच दो सात, सात पाँच पाँच दस, दस दो बारह, आ गया एक, छः छः एक सात, सात लाख बीस हज़ार। और इधर आप जोड़ लीजिए, सात लाख बीस हज़ार ना आए तो accounting guru को अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा। अरे इतना भरोसा है मालिक कि हमने गलती की नहीं है तो आंसर एकदम सही आएगा। कर दीजिए, आपके वो हो तो जोड़ लीजिए भैया, आ गया। तो अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। किसी ने सही कहा है कि गलती कोई करता नहीं है, गलती हो जाती है। और ये गुमनाम सख्त है कौन? अरसियान खान। अभी एक मेथड कंप्लीट हुआ है, कल एक इसी तरीके से एक लॉन्ग क्वेश्चन और कराएंगे। किस बेस पे? ओल्ड पार्टनर के बेस पे। अभी आप किस बेस पे चल रहे थे? न्यू पार्टनर के बेस पे चल रहे थे। अब आप किस बेस पे चलेंगे? ओल्ड पार्टनर के बेस पर चलेंगे। ठीक है बेटा, समझ में आ गया। लेकिन हाँ एक चीज़ है यार, आप लोग घर जाके पढ़ते नहीं हो यार, आप लोग इस लेक्चर के बाद पढ़ते नहीं हो। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि बीच में से बंद कर देंगे लेक्चर वह, और कुछ लोग तो मुस्कुराते रहते हैं। अरे मुस्कुराइए, देखिए लड़कों का काम मुस्कुराना नहीं है। बैठ जाइए एक मिनट के लिए।
लड़कों पे हमेशा एक चीज़ अच्छी लगती है और वो क्या है जानते हो? सख्त लौंडा बनना। तो सख्त लौंडा बनिए, मुस्कुराने का काम इनका है, आपका नहीं है। आप मुस्कुराएंगे तो लोग आपको गलत समझ लेंगे, ठीक है ना। आजकल वैसे भी कानून पास हो गया है। चलिए ख्याल रखिए आप सभी अपना। जय महादेव।